कि रियालिटी पिच्चर बूक हां सिर्फ पांच मिनिट बचे हैं क्या वो इसे रोक पाएंगे हां नोबिता के पास बॉल है वो गोल की तरफ जा रहा है वो पूरी स्पीट से बढ़ रहा है ये गोल अरे नहीं हां अरे नहीं मॉम को तो ये बहुत पसंद था अब मैं क्या करूं भूआब पासंट अ बगरा है ये बम मैं प्ड़ م terrरा전 रहा है kitchen बभी तो ये ग्याग दो अब मैं इसका क्या करूं इसे वहां चुपा देता हूं हाँ यह ठीक है अब इसे कोई नहीं धून पाएगा तुम यहां क्या कर रहे हो हाँ नहीं कुछ भी तो नहीं माम अच्छा नोबिता कभी कभी खेलने से पहले अपना होमवर्ग भी कर लिया करो समझ गये हाँ ठीक है नोबिता तुम्हें अपनी बॉल अंदर रखनी चाहिए हाँ आज तो बाल-बाल बच गया तुम क्या पढ़ रहे हो क्या ये ये है रियालिटी पिक्चर बुक रियालिटी पिक्चर बुक क्या मैं देखूं हां अरे ये तो मीचान है डोरेमान हां तुमने सही कहा हां तो ये बुक मीचान के बारे में है अरे इस बुक में तो दो ही पेज है क्योंकि इस बुक में पिक्चर स्मूब करती है नोबिता क्या सच में? अरे वाओ पिक्चर चेंज हो गई ये पिक्चर बुक तो बहुत मज़ेदार है हाँ? अरे क्या बात है? हाँ? अरे ये तो वही है ये हमेशा मीचान को परिशान करता है आज मैं इसे नहीं छोड़ने वाला हाँ? बीचेंज! ये क्या डोरे मौन तो बिना वज़े ही घबरा रहा है ये तो बस एक पिक्चर बुक है असलियत में थोड़े ही हो रहा है हाँ? ये क्या? वो तो पहुँच गया उसे छोड़ना मत डोरे मौन मैंने उसे भगा दिया नो पिता लेकिन तुम पिक्चर बुक में कैसे दिखाई दे रहे थे? वो इसलिए क्यूंकि ये पिक्चर बुक बिल्कुल वही दिखाती है जो सच में हो रहा होता है समझे? क्या सच में? तो जो कुछ हमने पिक्चर बुक में देखा वो मीचन के साथ हो रहा था हाँ इससे यूज कैसे करते हैं? सबसे पहले ये डिसाइड करो कि तुम कौन सी पिक्चर बुक देखना चाहोगे कौन सी देखूँ? ये ठीक है पता था तुम यही चूज करोगे कैसे? देखो ये तुम्हारे जैसे आलसी के लिए बिल्कुल साही बुक है नोबिता मॉम को इतनी मेहनत से सारा दिन काम करते हुए देखना तुम्हारे लिए एक अच्छा लेसन होगा मैंने ठीक कहाना नोबिता हाँ ठीक है डोरे मॉन अब जल्दी से ये बताओ कि इसे यूज कैसे करना है ठीक है तुम्हें अभी बताता हूँ पहले तुम्हे पिच्चर बुक को मॉम की तरफ मोरना होगा उसके बाद स्विच को दबाओ और कुछ नहीं करना है हाँ अब कुछ नहीं करना हाँ ये बहुत आसान है ना अब मेरी बात ध्यान से सुनो ये पिच्चर बुक मॉम के बारे में है नोबिता मुझे दिखाओ हाँ तुम्हें सही कहा अब जरा मुझे भी देखने दो हाँ वो पुरानी मैगजीन जिक अच्छी कर रही है तेखो मॉम कितनी मेहनत करती है वो तुम से बिलकुल अलग है नोबिता क्या वो कहां जा रही है अब नहीं क्या हुआ अरे नहीं वो तो स्टोरेज शेड में जा रही है अब मेरा क्या होगा क्यूं स्टोरिज शेड में क्या है? कुछ भी नहीं तुम्ने फिर से कुछ छुपाया है, क्यूं है ना? तुम्हें फिर से टेस्ट में जीरो मिला है ऐसा तो कुछ नहीं है डोरेमान पिच्चर चीन्ज हो गई अरे नहीं अब क्या होगा वास का पता चल गया वास अब मैं क्या करूं से नहीं करता नोबिता मू भाग गया मैं देखती हूं कि वो कब तक मुझसे भागता है अपकी बार मैं उसे छोड़ने वाली नहीं हूं ड्रेमोन समझ गए अब मुझे उमीद नहीं है कि नोबिता कभी सुतरीगा अरे रियालिटी पिक्चर बोग कहां है वो उसे ले गया वो हमेशा यही करता है अच्छा हुआ मैं ये बुक अपने साथ ले आया अब मैं कौन सी उस करूं हां ये बुक ठीक रहेगी तुम्हारा घर गंदा हो गया है पी को आज मैं से साथ कर देती हूँ वो रही शिजुका हां हां फ्रेंड्स पिक्चर बुक को यूज़ करता हूँ अब मैं आराम से कहीं भी बैट कर इसे देख सकता हूँ अब इसके बाद मैं कौन सी बुक यूज़ करूं हां हां अरे वाइक हेलिकॉप्टर ये बुक ठीक रहेगी कुछ मज़ा आया नोबिता मेरा हेलिकॉप्टर कैसा लगा हे नोबिता जरूर तुम भी से ट्राइ करना चाहोगे लेकिन हम करने नहीं देंगे सुनो मुझे इसे ट्राइ नहीं करना वो चला गया जाने दो बहुत हो गया जियान अब मेरा हेलिकॉप्टर वापस दे दो अभी नहीं सुनियो मुझे अभी थोड़ी देर और चलाना है लेकिन तुम इसे काफी देर से उड़ा रहे हो जियान घबराओ मत इसे कुछ नहीं होगा अरे क्या बात है जियान ये कंट्रोल नहीं हो रहा क्या अरे नहीं प्लीज कुछ करो जियान रिमोट काम नहीं कर रहा सुनियो अरे वो तो चला गया ये कहने से काम नहीं चलेगा जियान, जाओ उसे ढूंड कर लाओ, जानते हो मेरे डैड इसे कल ही खरीद कर लाए थे, ये बहुत महंगा है, अगर नहीं मिला तो, तुम्हें इसके पैसे देने पड़ेंगे, ये मेरी गलती नहीं है, ये इस रिमोट की गलती है सुनियो, तु तुम्हें एक बेकार पाइलेट हो जियान, गलती तुम्हारी है, क्या कहा तुमने, क्या तुम भूल गई, तुम किस से बात कर रहे हो सुनियो, मैं सच कह रहा हूँ, गलती तुम्हारी है, क्योंकि तुम्हें एक बेकार पाइलेट हो जियान, चुप हो जाओ, ये सब इस वज़े से हुआ है ये खराब है पकड़ अपना रिमोट रुख जाओ तुम ऐसे नहीं जा सकते प्लीज रुख जाओ जियान उसे ढूड़ने में मुझे तुमारी मदद चाहिए जियान अगर वो नहीं मिला तो मौम मुझ पर बहुत गुस्सा करेंगी अब मैं आराम से बैट कर पिक्चर बुक देख सकता हूँ पता नहीं शिजुका क्या कर रही होगी डोरे मौन का ये गैजट तो कमाल का है हाँ वो क्या कर रही है शिजुका को इंसेक पकरना तो पसा नहीं है फिर क्या बात हो सकती है समझ गया उसकी क्यानरी कहीं उड़ गई है पीको तुम कहां चले गई हो पीको वापस आजाओ पीको शिजुका देखो वो वहाँ पेड़ पर है उपर देखो शायद अब मुझे ही जाकर उसकी मदद करनी पड़ेगी मेरा हेलिकॉप्टर पता नहीं कहां चला गया अरे नोबिता हो सकता है नोबिता को कुछ पता हो पीछा करता हूँ पीको अभी तक तो मेरी पीको यहां से बहुत दूर चली गई होगी पीको सुनो पीको तुम बहुत अच्छी हो अब जल्दी से नीचे आजाओ सुनो शुजुका हां नोबिता मेरी पीको वहां समझ गया मुझे अपना नेट दे दो हां मैंने पकर ली हां अरे भा नोबिता हां अरे सुनियों का हेलिकॉप्टर थैंक्यू नोबिता तुम कितने अच्छे हो कोई बात नहीं सुनो नोबिता क्या तुमने कहीं पर मेरा हेलिकॉप्टर मैंने देखा है क्या कहा सच में वो कहा है ये रहा सुनियों अरे ये तो मेरा हेलिकॉप्टर है ये उपर पेड में अटका हुआ था सुनियो ठैंक यू नोबिता ये हेलिकॉप्टर बहुत महंगा है मुझे माफ कर दो नोबिता मैं प्रॉमिस करता हूँ तुम्हें कभी परिशान नहीं करूँगा कोई बात नहीं सुनियो मुझे बिल्कुल बुरा नहीं लगा बारिश शुरू हो गई अब मैं चलती हो नोबिता हाँ मैं भी बाई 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 बाद में मिलते हैं अब मुझे भी अपने घर जाना चाहिए शायद मौम अब तक मुझसे नाराज होंगी दो रिमान अरे तुम सही टाइम पर आये हो अब जल्दी से मेरी मदद करो नोबता हां हां मौम कहा पर है वो अभी थोड़ी देर पहले शॉपिंग करने गई है ओके लेकिन पता नहीं नोबता मौम अंब्रेला लेकर गई है यह नहीं हां हां उनके पास अंब्रेला नहीं है नोबता तो बहुत अच्छा है ओ नहीं काश ये बारश जल्दी से रुख जाए मौम हां अच्छा हुआ तुम आ गए ये लीजिये मौम थांकियो बेटा ये लो पकड़ो आज आपने जो कपड़े धोई थे मैने और डोरे मौन ने वो सारे अंदर रग दिये हैं मौम तुम दोनों मेरा कितना ध्यान रख आप मुझे माफ कर दीजिए वो वास मैंने ही तोड़ा था मैंने उसे सौकर बॉल से हिच कर दिया था आप बहुत नाराज होंगी इसलिए मैंने उसे चुपा दिया था कोई बात नहीं बेटा मैं खुश हूँ क्योंकि तुमने मुझे सब सच सच बताया है जो तूट गया उसका तो कुछ हो नहीं सकता और तुमने मुझसे माफी भी मांग ली है तो अपने नाराज नहीं हूँ अब तो तुम खुश होना नोबिता बेटा हमें घर चलना चाहिए मुझे डिनर भी बनाना है तुम्हारे पापा घर पहुंचने ही वाले होंगे माम को अच्छा लगा कि नोबिता उनकी मदद करने चला गया मुझे भी बहुत खुशी हो रही है पिट होट लाइन अच्छा क्या ये बात है ये तो ठीक नहीं है क्या बात है डोरेमॉन सुनो नोबिता बी चान का एक फ्रेंड है काको चैन हां हां देखा ये कितनी बुरी बात है नोबिता मैं तो कुछ भी नहीं समझा चलो हमें मिस्टर यामारा से बात करनी होगी ओ आइम सॉरी ऐसा लगता है तुम पैट्स की फिलिंग को बहुत अच्छी तरह से समझते हो मुझे बहुत खुशी होई बताओ मीचान अब तो तुम खुश हो ना हां तुम्हें लगता है यहां और भी पैट्स है जिने कुछ प्रॉब्लम है इसने सही कहा डोरेमॉन मुझे यकीन है यहां और भी पैट्स होंगे जो कुछ कहना चाहते होंगे कुछ समझे हां तुमने ठीक कहा लेकिन मैं हर पैट को तो ट्रांसलेशन जली नहीं खिला सकता ना नोबिता यह ठीक रहेगा तपैट फोन क्या यह एक पैट होट लाइन होगी बिल्कुल सही हम इसे स्कूल के पीछे वाली पहाडी पर सेट करेंगे और अपने फ्रेंज के जरीए मीचान सबको इसके बारे में बता देगी और हम अपने रूम में ही बैट कर सब सुनेंगे यह तो बहुत फास्ट है हलो मैं पैट होट लाइन से बोल रहा हूँ हलो मेरा नाम कैथरिन है और मैं अपना रास्ता नहीं ढून पा रही हूँ तुम खो गई हो अपने ओनर का नाम और अड्रेस बताओ मैसेश सुकीटा हाउस नमबर फॉर समझ गया तुम वही रुको हम अभी आते हैं जल्दी करो नोबिता कैथरी तुम गहाओ वह तो यहां नहीं है मैंने उसे यहीं रुकने को कहा था अरे यह क्या गैथरी ने के लिगेटर है इसी कैथरी क्लव ओ कैथरीन मेरी प्यारी कैथरीन ओ तुम कहा चली गई थी कैथरी नाम की वज़े से मुझे लगा कि वो एक कैथ है मुझे खुशी है वो पहुच गई नोबिता डोलर फॉन कैसे हो तुम एनिमल्स से बात करने में तो बहुत मजा आता होगा ना एक बार मैं भी ट्राइ करना चाहती हूँ हाँ जरूर करो हेलो मैं पैट हाट लाइन से बोल रही हूँ मैं सूनियो के घर से बैरन बोल रहा हूँ हाँ बोलो बैरन क्या कहना चाहते हो सूनियो ने तुमें बताया होगा कि वो खाने में मुझे सिर्फ मीट देता है क्यों है ना देखो ये बैरन का खाना है टॉप क्वालिटी मीट ये बहुत सस्ता है ये सब छूट है वो हमेशा मुझे सस्ता डॉग फोड और खर का बचा हुआ खाना खिलाता है कभी-कभी फिश्या मीट मिले तो अच्छा लगेगा इसने ये कहा हाँ ये कभी-कभी खाने में फिश्या मीट भी खाना चाहता है सुनियो मेरा बैरन ऐसा कभी नहीं कह सकता नोबिता जरूर तुमें कोई गलत पहमी हुई है लेकिन इसने तो कहा है कि तुमें से सस्ता डॉग फोड और घर का बचा हुआ खाना खिलाते हो हाँ तुमने सच में ऐसा कहा चिंता मत करो बैरन आज मैं तुम्हें अच्छी क्वालिटी का मीट खीलाओंगा मॉम बैरन के खाने का टाइम हो गया है देखा ये कितना खुश है हेलो ये पेट हाट लाइन है बोलिए क्या तुम्हें घर से निकाल लिया मेरा नाम है पीपो, मैं एक खैनरी हूँ, मुझे एक नया ओनर चाहिए बहुत बुरा हुआ, लेकिन पीपो मेरे पास थो पहले से ही एक खैनरी है अरे हाँ, मुझे अभी याद आया मेरे अगले वाले गर में टनाकों को एक खैनरी चाहिए तुम उसके पास चली जाओ पीपो ओ, थैंक यू थैंक यू, मैं इसका ध्यान रखूंगी हाँ हलो, मैं पेट होट लाइन से बोल रहा हूँ जियान तुम से हैंडस्टैन करवाता है हाँ क्या मूकू मूकू की फेलिंग्स को समझने की कोशिश करो जियान लेकिन उससे तो ये बहुत पसंद है लेकिन तुम उससे हैंडस्टैन करवाते ही क्यों हो मैंने टीवी पर एक डॉग को ऐसा करते देखा था मेरा मूकू भी एक स्मार्ट डॉग है वो भी शेक बैग एंड टर्न अराउंड कर सकता है और इसलिए वो हैंडस्टैन भी आराम से कर सकता है लगता है मूकू से तुम्हारी बात करवानी ही पड़ेगी हे मूकू सुनो मैं बोल रहा हूँ तुम कुछ कहना चाहते हो तो कहो बात यह है कि हाँ हाँ जल्दी बोलो क्या तुम नहीं कर सकते मूकू मैं जानता हूँ तुम कर सकते हो एक बार ट्राय तो करो मैं यह सब नहीं करना चाहता तुम ट्राय भी नहीं करना चाहते तुम्हें पता नहीं मैं कितनी मेहनत से सिखा रहा हूँ तुम बेकार हो मुकू, अब तुम्हें वापस आने की कोई ज़रूरत नहीं है मैंने टीवी पर देखा है, अज़ बहुत तेज वारिश होगी मॉम, अभी मैंने एक दौग की आवास सुनी अरे मुकू, प्लीज थोड़ा धीरे चलो डोरे मॉन, एक बुरी नियूस, मुकू अभी तक वापस नहीं आया हाँ, मुकू घड़ नहीं आया, अब क्या करें? हाँ, पता नहीं वो इस बारिश में कहां होगा, मुझे चिंता हो रही है जल्दी चलो, हमें उसे ढूणना होगा मुकू तुम कहा हो, मुकू, मुकू, मुकू मुकू, मुकू, अरे बचाओ मुझे प्लीज कोई बचाओ मैं डूब जाओंगा अरे कोई बचाओ मुझे, प्लीज ये मैं कहां फस गया हूँ अब मैं क्या करूँ अरे मुकू मुकू क्या हुआ देखो वो रहा मुकू मुकू प्लीज मुझे माप कर दो, मैं बहुत बुरा हूँ, मैंने तुम्हे घर से निकाल दिया, अब मैं तुम्हे कभी परिशान नहीं करूँगा, तुम बहुत अच्छे हो मुकू मुझे खुशी हुई, हाँ मुझे भी नोबिता, पैट्स भी तो फैमिली के मेंबर ही होते हैं, जोगरा हो गया तो क्या हुआ, तुम भी तो एक पैट हो डोरे मान, देखो मुझे पैट मत कहना, मैं पैट नहीं हूँ, मैं 22 सेंचुरी से यहां तुम्हारे पदद करने आय मैं हूँ संजीनों पिता